नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel AD smart classes में। आज मिलते हैं हम लोग एक नए टॉपिक के साथ और टॉपिक का नाम है आपका विराम चिन्ह। विराम चिन्हों का प्रयोग हम कब, कहाँ, कैसे करते हैं, इससे भी रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं। और क्लास में आप लोग जुड़े रहिए, बने रहिए, क्लास पूरी देखिए, क्योंकि इस क्लास से क्या होगा, आप कुछ ना कुछ एक नंबर लेके ही जाओगे, क्योंकि वाक्य शुद्धि में भी इसका प्रयोग होता है, हर जगह इसका प्रयोग होगा। और डेली यूजेस में भी हम विराम चिन्हों का अगर प्रयोग गलत करें तो भी गलत वाक्य बनेगा। तो इस वजह से विराम चिन्ह का प्रयोग उसमें हमारे सभी आ जाते हैं। प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग कहाँ होगा, है ना, तो ये सब का प्रयोग होगा। तो इसके बारे में देखते हैं हम लोग आज। उसके पहले आप लोग अगर वीडियो को लाइक ना किए हो तो लाइक कर दीजिए, है ना, क्योंकि पूरी वीडियो आप लोग देखेंगे तो एक लाइक तो बनता है यार, तुम लोगों के लिए इतनी मेहनत करी जा रही है, ठीक। और इसके बाद जिनको भी हिंदी पढ़नी हो या आप लोगों के नॉलेज में जो हो उनको भेज दीजिए ये वीडियो, आप शेयर कर दीजिए अगर उनको अच्छा लगेगा। वैसे मेरा मेरी उम्मीद है हमारी कि उनको अच्छा लगना चाहिए, लगेगा भी, मैटर उनको यहाँ से भी मिल रहा है। पीडीएफ हम लोग प्रोवाइड करा देंगे, आप लोगों को प्रोवाइड कराई भी जा रही हैं AD SMART CLASSES के YouTube channel, sorry Telegram channel पे, ठीक। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। जिसने चैनल नहीं ज्वाइन किया वो टेलीग्राम चैनल को क्या करे, ज्वाइन कर ले, जिसमें आपको अपडेट्स मिलती रहें। हिंदी के लिए बेटा बने रहना आप लोग, क्योंकि हिंदी हम लोग पूरी कवर करवाएंगे। अभी तो हिंदी व्याकरण के साथ साथ हम लोग अभी कुछ साहित्य का पोर्शन, साहित्य मतलब समझ गए ना आप लोग, जो साहित्य का इतिहास, साहित्य और साहित्य का इतिहास, तो साहित्य में तो चलो रस छंद अलंकार और ये सब हो गए, है ना, लेकिन जो साहित्य का इतिहास पढ़ाएंगे, कौन सा काल हुआ पहले, फिर उस काल में कितने उसके विभाजन किए गए, कौन सी छायावादी, प्रयोगवादी, है ना, ये सब आते हैं ना, तो ये सब काल हुए, फिर किनका कैसा इतिहास रहा, कौन कौन से लेखक आए, कौन कौन से कवि हुए, उनके सब में बारे में पढ़ेंगे अपन लोग। तो ये आपका मान के चलो कि R O A R O standard भी इसमें पूरा का पूरा होल कवर अप किया जाएगा। केवल ये ना समझिए कि ये केवल यूपी पुलिस वालों के लिए है, जहां जहां जिसको ज़रूरत लग रही हो आप लोग शेयर करिए। कम से कम एक काम आप लोग इस मुहिम में आप भी हिस्सा बनिए, ठीक। कुछ नहीं करना है आपको, शेयर कर देना है, लाइक कर देना है, इतना काम करना है बस। इत, इतने की उम्मीद आप लोगों से हम लोग रख रहे हैं, और कुछ तो नहीं मांग रहे हैं ना कि फीस लिए ले रहे हैं। बताओ विमल, फीस ले रहे हैं? लाइक करोगे?
सब्सक्राइब वो तो कर चुके होगे, और करवा देना। मतलब ये है, जो ज़रूरत जिनको हिंदी की हो, उनको दिखवाओ, ठीक? आगे चलो हम लोग आज देखते हैं विराम चिन्ह, जल्दी से इस क्लास को खत्म करते हैं। नई क्लास है हम लोगों के लिए विराम चिन्ह, और इसके पहले हम लोगों ने देखा, अलंकार देख लिए थे बेटा, अलंकार पढ़ लिए थे, विराम चिन्ह देखते हैं हम लोग आज। विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना, विराम का अर्थ यही होता है ना, रुकना या ठहरना। तो विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना। जब हम अपने भावों और विचारों को व्यक्त करते हैं तो उस समय वाक्य के अंत में या कभी-कभी बीच में अगर हम सांस लेने के लिए भी रुकते हैं, भाई पूरा तो वाक्य बोल नहीं जाएँगे, है ना, तो सांस लेने के रुके लिए रुके, कहीं उसका अर्थ कुछ चेंज करने के लिए रुके, तो उन सब में जिन भी चिन्हों का हम प्रयोग करते हैं वो सब क्या कहलाते हैं, विराम चिन्ह कहते हैं। लिखते समय विराम के स्थानों को जिन चिन्हों के द्वारा प्रकट किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। इनके अनुचित प्रयोग से अर्थ का अनर्थ भी हो जाता है। अब पता चला अनुचित प्रयोग कर रहे हैं तो अर्थ का क्या हो जाएगा, अनर्थ भी हो जाएगा। जैसे उसे रोको मत, जाने दो। अगर हम यहां पर विराम चिन्ह मान लो हमने यहां यूज कर दिया, उसे रोको मत, जाने दो, तो अर्थ क्या हुआ कि उसको मत रोको, जाने दो भैया, जा रहे हैं, चार दिन से बने हैं, रोको मत, जा रहे हैं तो जाने दो, है ना, तो उसे रोको मत, जाने दो। और अगर यही विराम चिन्ह पहले लगा दिया जाए, उसे रोको मत, जाने दो, बताओ और कुछ भी तो नहीं किया गया। अगर ये हम सपोज that यहां से हटा दें, अब देखो कुछ चेंज किया गया, वही सेम लिखा है, उसे रोको मत जाने दो या उसे रोको मत जाने दो, दोनों के अर्थ बदल गए ना, बदल गए कि नहीं बदल गए? तो वही चीज है कि अगर हम इसका उल्टा फुल्टा प्रयोग कर देते हैं तो उल्टा पुल्टा अर्थ निकल आता है, है ना। गलत सलत प्रयोग कर देंगे तो गलत सलत अर्थ निकल आएगा। पता चला हम कहना चाहते हैं उसे रोको मत जाने दो, पता चला सामने वाले ने सुन लिया उसे रोको मत जाने दो, तो और भगा देगा उसको, है ना। बात समझ रहे हो ना कहने का तात्पर्य। तो ये चीजें हो गई। आगे देखते हैं, आगे देखो, 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं में विराम चिन्हों के रूप में एक पाई व दो पाई का प्रयोग होता था। पहले कब? 19वीं शताब्दी के पूर्व, पूर्वार्ध तक, मतलब 1800, 1810, 1822, 1835 ऐसे। तो पूर्वार्ध तक हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं में विराम चिन्हों के रूप में एक पाई का प्रयोग किया जाता था, दो पाई का प्रयोग ऐसे किया जाता था। कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना के बाद अंग्रेजों के संपर्क में आने के कारण 19वीं शताब्दी के अंत तक अंग्रेजी के ही बहुत से विराम चिन्ह हिंदी में आ गए। अब मानते हो ना, हिंदी सबसे लिए दिए बैठी है भाई साहब, है ना? तुम भी ले लो, तुम भी दे दो, हमें बढ़िया पूरा कर दो, है ना? तो इसने क्या किया, विराम चिन्हों को अंग्रेज़ी भाषा से लिया, जो भी विराम चिन्ह आए। अब देखो, बीसवीं शताब्दी के आरंभ में हिंदी में विराम आदि चिन्हों का व्यवस्थित प्रयोग होने लगा। कब? बीसवीं शताब्दी। बीसवीं शताब्दी बोले तो उन्नीस सौ से जो भी सन चल रहे हैं, ठीक? तो यहाँ पर आ गए आपके विराम चिन्ह का प्रयोग व्यवस्थित होने लगा। अब देखो कुछ इसके दिए गए हैं विराम चिन्ह। विराम चिन्ह देखो, एक तो पूर्ण विराम। पूर्ण विराम तो जानते ही हो, जब वाक्य खत्म होता है तो उसके अंत में हम क्या लगा देते हैं? पूर्ण विराम। हिंदी में इसी को तो फुल स्टॉप बोला जाता है, ऐसे लगा दिया जाता है फुल स्टॉप, है ना? तो वही हिंदी में आपका पूर्ण विराम हो गया। पूर्ण विराम को हम एक पाई के द्वारा ऐसे प्रयोग कर देते हैं, जैसे राम जाता है, ऐसे लिख दिया जाता है ना? तो ये हो गए। देखो विराम चिन्ह। अच्छा दूसरा देखो कौन है? अर्ध विराम। अर्ध विराम को हम ऐसे लगाते हैं, अर्ध विराम। अल्प विराम जिसको हम कॉमा बोलते हैं। प्रश्नवाचक को आप क्वेश्चन मार्क ऐसे लगाते हो। विस्मयादि एक्सक्लेमेटरी ऐसे। उद्धरण चिन्ह को आप ऐसे कर देते हो ना, है ना? तो ये उद्धरण चिन्ह हो गए। ऐसे भी तो कर देते हो ऐसे, ये वाले, तो ये उद्धरण चिन्ह हो गए। जैसे कोई किसी ने कोई बात कही तो हम उनके अनुसार ऐसे लिखते हैं ना, आचार्य हजार प्रसाद, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार ऐसे लिख देते हैं, उन्होंने ये कहा। तो जो भी उद्धरण दिया, जो भी बात कही, वो हमने क्या किया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये, आचार्य दंडी के अनुसार काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, उसको इन्वर्टेड कॉमा में कर दिया, ठीक। उद्धरण चिन्ह को बता दिया ऐसे। इसके बाद निर्देशक या रेखिका, ठीक, यहां पर ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक, हाँ, इसको भी हम ऐसे बड़ी पाई से, ठीक, निर्देशक चिन्ह। विवरण चिन्ह देखो ऐसे कर दिए जाते हैं। अच्छा, इसके बाद अपूर्ण विराम, अपूर्ण विराम ये, ठीक, योजक चिन्ह छोटी वाली डैश से, जैसे देखो सात सात क्या लिखा जाता है, सात सात ऐसे लिख दिया गया ना, छोटा सा डैश बना देते हैं, योजक जोड़ने वाले चिन्ह, ठीक, ऐसे हो गया। हंस पद, काक पद, त्रुटि चिन्ह, विस्मरण। जैसे आप ये देखो, वैसे ज्यादा प्रयोग होता नहीं है, लेकिन इनका देख लो क्या है, हंस पद, काक पद, त्रुटि चिन्ह या विस्मरण। जैसे आपने कभी देखा आ, कोई वाक्य मान लो लिख रहा है, लिख रहे हो।
अब देखो मान लो हमारे पास एक शब्द छूट गया, तरनी तनुजा तट छूट गया मान लो। क्या हो गया? तट छूट गया। तो हम ऐसे लगा देते हैं ना? ऐसे लगा के लिख देते हो? ऐसे ऐसे बीच में लगा देते हो कि नहीं लगा देते हो? तो इसका मतलब ये हो गया आपको पूरा इरेज नहीं करना है, वहाँ पर आपने ऐसे प्रयोग किया और ऊपर लिख दिया कि ये चीज़ रह गई थी, है ना? इसके बाद देखो, अनुवृत्ति चिन्ह, अनुवृत्ति में ये आ जाएगा। अनुवृत्ति चिन्ह में क्या आ जाएगा? ये वाले आ जाएँगे, ठीक? कोष्ठक ये हो जाते हैं, छोटा कोष्ठक, मंझला कोष्ठक, बड़ा कोष्ठक। संक्षेप या लाघव चिन्ह, जैसे आपको डॉक्टर लिखना है, क्या लिखना है? संक्षेप करना है, डॉक्टर लिखना है। ये देखो, ये चिन्ह बना दिया, है ना? या तो हमने डॉट बना दिया, ऐसे बना देते हैं ना, लिख दिया जाता है, डॉक्टर लिखना है आपको। अच्छा ये तो चलो इंग्लिश से हो गए, वैसे नहीं लिख देते हो जैसे, ऐसे लिख देते हो ना, ऐसे बिंदी बना देते हो। ये हो गए आपके संक्षेप। लोप सूचक चिन्ह, ये वाले हो गए ऐसे। इसके बाद प्रतिशत वाला तो पता ही होगा, प्रतिशत। समानता सूचक ये भी पता होगा बराबर, है ना, समानता सूचक, तो ये सब बराबर वाले चिन्ह हो गए। अब देखो इसके बारे में डिटेल थोड़ा इतना समझ लो, कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, कैसे होता है, ये समझ लेते हैं। पूर्ण विराम का प्रयोग प्रश्नवाचक विस्मयादिबोधक वाक्यों को छोड़कर जितने भी वाक्य हैं उनके अंत में हमारा क्या करते हैं, हाँ, क्यों? क्योंकि प्रश्नवाचक में प्रश्नवाचक का प्रयोग करते हैं, विस्मयादिबोधक में विस्मयादि का, इस वजह से वहाँ पर पूर्ण विराम का प्रयोग नहीं होता। प्रश्नवाचक का प्रश्नवाचक वाला खुद का ही अलग है और विस्मयादिबोधक में विस्मयादिबोधक का चिन्ह है, इस वजह से हम क्या करते हैं, और बाकी जितने भी प्रकार के वाक्य हैं, आज्ञार्थक है, सकारात्मक वाक्य है, निषेधात्मक वाक्य हैं, ठीक, आज्ञार्थक हैं, प्रार्थना सूचक हैं, ऐसे जितने भी हैं उनमें सब में हम क्या करते हैं, पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। और देखो कभी कभी बताया गया कि एक चिन्ह के बाद दूसरे शब्द के बाद भी इसका एक शब्द के बाद दूसरे के बाद प्रयोग किया जाता है, वो तो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है कि जैसा आप उसको अलग अलग दिखाना चाहो तो लिख दिया हमने, ठीक। आगे देखो अर्ध विराम, अर्ध विराम का मतलब ये हुआ आधा विराम, जहाँ हमें थोड़ी देर के लिए रुकना पड़े वहाँ अर्ध विराम, ठीक। जहाँ संयुक्त वाक्यों के मुख्य उपवाक्यों को परस्पर विशेष संबंध नहीं होता वहाँ अर्ध विराम द्वारा उन्हें अलग किया जाता है, ठीक। अर्ध विराम के द्वारा वहाँ पर उसको हम अलग कर देते हैं। किनको? संयुक्त वाक्य हमने कल पढ़ाए थे ना, तो संयुक्त वाक्य के जो उपवाक्यों को जोड़ते टाइम तो वहाँ पर हम जब उनको कहीं विशेष संबंध नहीं होता तो वहाँ अर्ध विराम के द्वारा उनको अलग कर दिया जाता है। जैसे उसने अपने माल को बचाने के लिए अनेक उपाय किए परंतु वे सब निष्फल हुए। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, जो उपवाक्य था जो उपवाक्य था, उसको यहाँ पर क्या किया उसने? इससे अलग कर दिया। ठीक, परंतु सब निष्फल हो गया। समझ में आ रही बेटा बात? अब देखो, ऐसे मिश्र वाक्यों के साथ भी, मेरे, जब मेरे पास रुपए होंगे तब मैं आपकी सहायता, जब तब, ये कल हमने परसों पढ़ाया था शायद, कल जब तब, है ना? तो ये सब जब तब, ये सब हो जाएँगे। अनेक उपाधियों को एक साथ लिखने में उनके पार्थक्य प्रकट करने के लिए इसका प्रयोग होता है। देखो, जैसे डॉक्टर अशोक जायसवाल एमए, अब पीएचडी भी किए हैं तो पीएचडी फिर डिलीट, है ना? तो अब पार्थक्य दिखाया जा रहा है, doctor Jaiswal MA PhD DElEd. तो ऐसे करके ये भी लिखने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक? आगे देखो, अल्प विराम कॉमा जिसको कहते हो, जहाँ पर थोड़ी देर के लिए, बहुत कम समय के लिए ठहराव लेना हो, जैसे दिनेश, गीतेश, राजेश और सोनू घूमने गए। कॉमा लग जाता है तो हम लोगों को पढ़ने में भी उसी अकॉर्डिंग पढ़ते भी हैं ना। जैसे देखो, गीतेश, दिनेश, राजेश, ऐसे करके तो वहाँ वहाँ रुक भी लिए, है ना। हाँ तो एक लयबद्धता आती रहती है, कैसे पढ़ना है पता चला एकदम बिल्कुल मार स्पीड में, अस्सी की स्पीड में पढ़े जा रहे हैं, कुछ समझ में आ नहीं रहा सामने वाले को। तो नहीं, ऐसा नहीं है, हमें उसको यथार्थ पढ़ना है, जहाँ रुकना है, जहाँ थोड़ी देर के लिए रुकना है, उन सब का काम करना है, ठीक। देखो और देख लो, जहाँ एक तरह के कई शब्द वाक्यांश या वाक्य एक साथ आते हैं वहाँ पर भी अल्प विराम का प्रयोग होता है। देखो, संबोधन के बाद अल्प विराम का प्रयोग होता है, राधा तुम यहीं ठहरो, ठीक। परंतु इसलिए ये जितने भी आपके कंजंक्शन है यहाँ पर भी आपका हो जाएगा। अब देखो, प्रश्नवाचक का तो पता ही होगा, जहाँ प्रश्न किया जाए वहाँ प्रश्नवाचक। प्रश्नवाचक के लिए तो समस्या नहीं आएगी। तुमने खा लिया, तुमने खाना खा लिया, अगर यही कह दें तुमने खाना खा लिया, अगर हम बात बताने लगे कि उसने खाना खा लिया तो क्या हो जाएगा, पूर्ण विराम। और कह दें तुमने उसने खाना खा लिया तो क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, ठीक। विस्मयाद देखो, एक्सक्लेमेटरी साइन है ना, एक्सक्लेमेशन, विस्मय दिखाने के लिए, जैसे वाह, अरे, ओह, तो ये सब क्या हो जाएँगे, इनमें हम विस्मय का चिन्ह का लगा देंगे। उद्धरण चिन्ह जहाँ के उद्धरण बताना हो, किसी लेख कविता आदि का शीर्षक लिखने में हम क्या करते हैं, इकहरे उद्धरण, इकहरे उद्धरण चिन्ह का मतलब हुआ एक वाले, ऐसे वाले, इकहरे, और दोहरे का मतलब क्या हुआ, ऐसे वाले, ठीक। जैसे किसी कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत करना हो तो दोहरे उद्धरण चिन्ह का, जैसे देखो नारी तुम केवल श्रद्धा हो, है ना, तो यहाँ पर क्या कर दिया गया? यहाँ पर दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कर दिया गया। बेटा कोई समस्या? बताओ। आगे चलते हैं। निर्देशक या रेखिका हमने बताया था ना, बड़ा वाला डैश। बड़ा वाला डैश लगा देते हैं ना, जैसे इसके, जैसे संज्ञा के भेद, ऐसे कर देते हैं, ऐसे कर देते हैं ना, फिर हमने लिखा व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, फलाने वाचक, ऐसे करके तो वो हो जाता है। तो यहाँ पर निर्देशक या रेखिका का प्रयोग हो गया। अब देखो विवरण चिन्ह विवरण चिन्ह जो ये वाला होता है, विस्तार देना होता है, तब तो हम लोग ऐसे करते हैं ना, ऐसे। तो ये विवरण चिन्ह हो गया, जहाँ किसी कथन को विस्तार देना होता है, ठीक? अपूर्ण विराम, अपूर्ण एक पूर्ण विराम था, एक अपूर्ण विराम है। अपूर्ण विराम में क्या होता है भाई साहब? कभी विसर्ग का भ्रम होता है, फलता इसका प्रयोग कम होता है। अपूर्ण विराम का स्वतंत्र प्रयोग किसी शीर्षक को उसी के आगे स्पष्ट करने में होता है। जैसे आपने ये बुक्स में देखा होगा, मान लो लिखा है कामायनी, क्या लिखा है? कामायनी। कामायनी किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद की। अब कामायनी एक पुनर्विचार, तो यहाँ पर ऐसे लगा दिया गया, कामायनी एक पुनर्विचार, है ना? तो ये हमारा क्या हो गया? अपूर्ण विराम हो गया। पूर्ण विराम ऐसे लगाएँगे, अपूर्ण उसी को हम अभी पूरा नहीं है, अब कर देंगे तो पूर्ण हो जाएगा, लेकिन अभी क्या है? अपूर्ण है। तो शीर्षक को उसको स्पष्ट करने के लिए लिखा जाता है। योजक चिन्ह में देखो ये डैश हो जाता है, छोटा वाला डैश होता है, रात दिन, सुख दुख, माता पिता, पाप पुण्य, है ना, दिन रात, ऐसे ही तो लिख दिया जाता है। रात दिन, सुख दुख, आना जाना, अपना पराया, खोया पाया, है ना। तो इसमें सब में द्वंद्व समास के बीच में भी माता पिता, दाल रोटी, गुरु शिष्य, समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति, घर घर, पल पल, दूर दूर, साथ साथ, साथ साथ हमने बताया था। तो इसमें हम आप ये प्रयोग करोगे। संक्षेप में आपने देख लिया, डॉक्टर लिखना है तो ये बिंदी बना देते हैं ना, एक ये वाली भी बिंदी बना देते हैं। देखो जैसे देखो मान लो यहाँ पर जैसे लिखा है राजकीय उत्तर माध्यमिक विद्यालय, ऐसे नहीं लिख दिया जाता, बस लिख दो। ऐसे देखो डॉक्टर लिखा है, पंडित, पंडित तो ऐसे लिख दिया गया, प्रोफेसर, बस इनका प्रयोग तो आप लोग हमेशा से करते रहे हो, है ना। लोप सूचक चिन्ह देखो, ऐसे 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 लोप सूचक चिन्ह का प्रयोग कर दिया जाता है ये वाला। जैसे आप कभी कोई कविता लिखते हो तो संकेत डालते थे ऐसे, संकेत ऐसे डालते थे, फिर उसमें लिखते थे, जैसे उदित उदयगिरी का पूरा करना है, उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग विकसे संत सरोज सब लोचन भ्रंग, और बस ऐसे भ्रंग यहाँ कर दिया। तो ये पूरा लोप कर देते थे ना वहाँ पे, लोप कर देते थे ना, ऐसे कर देते थे। तो यहाँ पर कोई हम क्या करते थे, जो हमारे पास पद दिया गया होता था उसका पहला एक दो शब्द लिखते थे, लास्ट वाले लिख देते थे, बीच में क्या करते थे, लोप वाला, तो ये वाला चिन्ह लगा दिया करते थे। ये काक चिन्ह हमने तुम्हें बता दिया, काक पद चिन्ह, जब वहाँ कोई गलती हो जाए तो इसको ऐसे लगा दिया जाता है। जैसे देखो प्रयोग यहाँ लिखना है अवश्य किया जाता है, तो अब अवश्य बीच में तो कहीं घुसा नहीं पाओगे, अवश्य को यहाँ तो कहीं सेट नहीं कर दोगे, तो अवश्य लिखना है तो आपने ऐसे किया अवश्य, तो अब सब पढ़ने वाला समझ जाएगा कि यहाँ पर क्या था, अवश्य था। ठीक, समझ गए बेटा? आगे देखो अनुवृत्ति, ये देखो हाँ वही चीज बताया तो गया, राम जयपुर जाता है, राम जाता है, मान लो हमने लिख दिया राम जाता है, अब हमारे पास जगह नहीं बची, हमने ऐसे कर दिया और जयपुर लिख दिया। ठीक, समझ में आ गया? इनका प्रयोग किया होगा बीच बीच कभी कभी। अच्छा आगे देखते हैं हम लोग। अनुवृत्ति चिन्ह, जब लिखने में एक ही शब्द बार बार ठीक नीचे लिखना पड़ता है, आहा, तब इसका प्रयोग तो बहुत अच्छा जानते हो। देखो जैसे आपने, जैसे हम ही ने उस दिन लिख दिया था, क्या लिख दिया था? अव्ययी भाव समास, तत् तत्पुरुष समास, कर्मधारय, दिगु, द्वंद्व, बहुब्रीहि। ठीक, अब हमें तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास ऐसे लिखना है तो हम लोग ऐसे ऐसे नहीं कर देते हैं, ऐसे कर देते हैं ना, ये तो याद आ रहा होगा, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, तो ऐसे ऐसे ही तो कर दिया जाता है। अब इसी की आवृत्ति नीचे करते रहना है तो हम लोग ऐसे कर देंगे। ठीक, बात समझ में आ गई? तो चलो अगर बेटा समझ में आ गई तो आज आप लोगों के ये विराम चिन्ह हमने करवा दिए पूरे। ठीक, विराम चिन्ह हो गए पूरे। अब ये क्लास छोटी इसलिए है क्योंकि विराम चिन्ह ज़्यादा कोई इनका खास बहुत बड़ी क्लास नहीं थी, इतना डिटेल नहीं था। जब क्वेश्चन वर्ड का जो है क्वेश्चन मार्क का प्रयोग कहाँ करेंगे ये तो आप ही लोग जब क्वेश्चन क्वेश्चनेयर होगा या जो भी प्रश्नवाचक शब्द होंगे उनमें हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया। ठीक, अब बेटा हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। ठीक, आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, बने रहिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग देखो, अगर हम लोग सिंपल सी चीज़ आपको बता दें, अगर हम लोग कुछ आप लोगों को दे रहे हैं तो यार कुछ तो हम लोग भी उम्मीद करते हैं ना कि नहीं कुछ है तो आप लोग उसको वीडियो पूरा देखिए, लाइक दीजिए, सब्सक्राइब करिए, भाई हमारा भी मनोबल बढ़ेगा, है ना? बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, नहीं कोई बात समझ में आ रही है या कोई दिक्कत कर रही है चीज़, तो आप उसको निसंकोच कहिए। भाई होता क्या है, टीचर एक क्या होता है, टीचर एक ऐसा प्राणी है जो हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है, लोगों के मध्य में बना रहता है और कुछ ना कुछ हमेशा सीखता रहता है। तो कुछ चीज़ें हमें सीखने को मिलेंगी, कुछ चीज़ें आप सीखोगे, एक दूसरे से सीख सीख के दोनों लोगों का कुछ अच्छा होगा। तो इस वजह से बेटर ये रहेगा कि आप लोग चीज़ों को देखिए, सुनिए, समझिए। यूट्यूब पे अपने चैनल पे AD SMART CLASSES, अपने परिवार को अपना समझिए, जिसको जिसको ज़रूरत हो उसको शेयर करिए। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको जो भी लिंक है या अपडेट्स हैं वो मिलते रहेंगे। तो ठीक है बेटा, यही एक बात कहनी थी कि आप लोग सपोर्ट करिए थोड़ा, और आप लोग अपना भी फीडबैक दीजिए कमेंट्स के थ्रू, जो कोई चीज़ नहीं समझ में आती या कोई नया टॉपिक जो आपको नहीं समझ में आता है वो हम लोग स्टार्ट करें कि सर ये चीज़ नहीं आई, ये आप बता दीजिए, ये आपने अभी नहीं बताया, ये बता दो। तो आप लोग निसंकोच कमेंट्स करिए किसी वीडियो में, उसका सीधा हम लोग देखेंगे, उसके हिसाब से वीडियो बनाएंगे, आप लोगों को तक पहुंचा देंगे। चलो फिर ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में, ठीक।